Good morning to all, here I ANITA. आप सबका स्वागत करती हूँ आप सबके अपने channel biology blocks with Anita में। आज हम डिस्कस करेंगे sex determination के बारे में। कौन से ऐसे क्रोमोसोम्स होते हैं जो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म में सेक्स डिटरमाइन करते हैं, उनके बारे में आज हम स्टडी करते हैं। सबसे पहले because we are the human being, start अपने आप से ही करते हैं। ह्यूमन, ह्यूमन में कितने क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं? दैट इज 46 क्रोमोसोम्स और we can say 23 pair. In 23 pairs में अगर हम क्रोमोसोम्स को डिवाइड करें टाइप्स में, तो कितने टाइप्स के होते हैं? ऑटोसोम्स एंड एलोसोम्स। इन एलोसोम्स को कहते हैं सेक्स क्रोमोसोम्स, यानी कि जो ऑटोसोम्स होंगे वो कितना होते हैं? 22 पेयर्स होते हैं। एंड एलोसोम्स कितने होंगे? ये 1 पेयर होंगे। ठीक, एलोसोम्स और सेक्स क्रोमोसोम्स इसलिए कहते हैं क्योंकि जो 1 पेयर क्रोमोसोम्स होता है लास्ट में, वो डिटरमाइन करता है whether the individual is the male और the female. For example, this is the cell, nucleus है, इसके अंदर आपके क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं पेयर्स में। ठीक है, इस टाइप से कितने क्रोमोसोम्स होते हैं? 23 पेयर्स। लेकिन जो लास्ट वाला क्रोमोसोम्स होता है, ये सारे आपके कौन से हैं? ये सारे आपके हो जाएंगे ऑटोसोम्स। लेकिन जो लास्ट वाला पेयर होता है, 1 पेयर, ये क्या होता है? ये होता है आपका सेक्स क्रोमोसोम्स। क्लियर? इसी सेक्स क्रोमोसोम से हम पता लगाते हैं इंडिविजुअल मेल होगा या फीमेल। क्लियर? अब इसी sex determination को डिवाइड किया गया है टू टाइप्स में। मेजरली देखें तो टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है, male heterogamety and female heterogamety.
क्लियर? जो male heterogamety होते हैं वो होते हैं आपके एक्स वाई टाइप, या इनको कह सकते हैं X X X Y type. Clear? दूसरा होता है एक्स ओ टाइप, इसको कह सकते हैं हम X X X O type. Clear? और जो female heterogamety में पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम that is Z Z Z O type और Z Z Z W type. Clear? ये हमें आज पढ़ने हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, फोर टाइप्स के पढ़ने हैं। नाम से ही पता चलेगा male heterogamety. हेट्रो मीन्स क्या होता है, जैसे आपने मेंडल में क्या पढ़ा था, कैपिटल टी कैपिटल टी होगा तो ये क्या है, होमोजाइगस हो गए। स्मॉल टी स्मॉल टी है तो ये क्या है, ये आपका है, ये भी होमोजाइगस है। अगर कैपिटल टी स्मॉल टी है तो इसको हम कहते हैं हेटेरोजाइगस। इसी तरह से अगर किसी में भी मेल में हेटेरोगैमीट होंगे, मतलब कोई दो टाइप्स के होंगे, जैसे ये एक्स वाई है, ठीक, एक्स वाई अलग अलग है, यानी कि मेल में जो लास्ट क्रोमोसोम्स हैं वो टू टाइप्स के हैं, इधर एक्स और वाई टाइप्स। ठीक, एक एक करके हम डिटेल में एग्जाम्पल देखेंगे तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। Let's start with the male heterogamety. इसमें हम पहला देखेंगे, ठीक, अब हम देखते हैं male heterogamety में। male heterogamety में हम पहला एग्जाम्पल उठाते हैं एक्स वाई टाइप, जिसे हम X X X Y type भी कह सकते हैं। देखो ह्यूमन में अभी मैंने बात किया, कितने क्रोमोसोम्स होते हैं, 23 पेयर्स, ठीक, क्रोमोसोम्स। अगर हम इनको डिवाइड करें तो कितने होते हैं, 22 पेयर्स होते हैं ऑटोसोम्स, और लास्ट पेयर जो वन पेयर होता है वो होता है आपका एलोसोम्स, जिसे हम सेक्स क्रोमोसोम्स भी कहते हैं। क्लियर? लेकिन हमें यहाँ पे इस ऑटोसोम से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमारा जो टॉपिक है वो sex determination से रिलेटेड है। अब जो sex determination है, जो 22 पेयर ऑटोसोम होंगे वो चाहे मेल में हो या फीमेल में हो, दोनों में इक्वल होंगे, सेम होंगे। जैसे लेकिन अगर हम सेक्स क्रोमोसोम्स की बात करें तो सेक्स क्रोमोसोम्स अगर हम मेल की बात करें ह्यूमन में और फीमेल की बात करें तो क्या होता है, जो मेल में होता है वो होता है एक्स वाई और फीमेल में क्या होता है एक्स एक्स। क्लियर? फिर से देख लो, ह्यूमन में 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं और सभी को पता है, जिसमें कि 22 पेयर ऑटोसोम्स होते हैं। ये ऑटोसोम्स चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, सभी में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। इनके बारे में हमें कुछ नहीं देखना है फिलहाल आज की स्टडी में, ठीक है। हमें बात करनी है सेक्स क्रोमोसोम्स के बारे में, जो कि organism to organism, individual to individual depend करता है। जैसे हम यहाँ पे ह्यूमन बीइंग की बात करें तो ह्यूमन बीइंग में जो मेल होता है उसके जो सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, एक्स वाई, और फीमेल में सेम टाइप के होते हैं, that is the X X. कहने का मतलब ये है कि जो हमारा मेल होता है वो सेक्स डिटरमाइन करेगा, ठीक है। देखो एक्स वाई है और एक्स एक्स है, ठीक। मेल है, मेल ही डिफाइन करता है कि जो बच्चा होगा, बेबी होगा, वो मेल होगा या फीमेल। इसमें फीमेल का कोई रोल नहीं होता कि बॉय होगा या गर्ल होगा। रीजन क्यों? क्योंकि इस अगर ये गैमीट बनाएगा, ठीक है, तो कितने टाइप के गैमीट्स बनाएगा? एक एक्स गैमीट बनाएगा, एक वाई गैमीट बनाएगा। लेकिन अगर हम फीमेल की बात करें तो यहाँ पे क्या है, दोनों ही गैमीट उसके कैसे होंगे, एक्स एक्स होंगे, ठीक है। ये ओवम है, क्लियर। जब ओवम और स्पर्म का फर्टिलाइजेशन होता है एट that time पता चल जाता है कि जो इंडिविजुअल होगा, जो बेबी होगा, वो मेल होगा या फीमेल। कब पता चल जाता है? आफ्टर फर्टिलाइजेशन, जब ओवम और स्पर्म फ्यूज होते हैं। लेकिन हमारी कंट्री में दिस इज इलीगल, ठीक है, लेकिन कुछ इलीगल काम भी करते हैं हमारे देश में छुप छुपा के। तो उसमें क्या होता है, जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है उसको थ्रू द इंजेक्शन लेते हैं आफ्टर 18 वीक, ठीक है। जब अच्छी खासी एमनियोटिक फ्लूइड की उसमें अमाउंट होता है तो through the injection they are taking the amniotic fluid, जिसमें एमिनोसेंटेंसिस कहते हैं जिसे। उस लिक्विड को माइक्रोस्कोप में देखते हैं, अगर एक्स एक्स क्रोमोसोम्स दिखता है उसमें तो कह देते हैं कि the baby will be girl, और अगर एक्स वाई दिखता है तो डिटरमाइन कर देते हैं कि this will be the boy, ठीक है। तो अगर हम ह्यूमन बीइंग की बात करें तो केवल ओनली मेल रिस्पॉन्सिबल होता है, गर्ल होगा या बॉय होगा, ठीक है। फीमेल को अगर हम गांव की बात करें, पुरानी औरतों की बात करें, तो वो आज भी फीमेल्स को कोसती हैं कि लड़कियां ही हो रही हैं, लड़के नहीं हो रहे हैं। लेकिन मेन, अ, इनमें जो रोल होता है वो किसका होता है, मेल का होता है, क्योंकि मेल के स्पर्म ही टू टाइप्स के होते हैं, एक्स और वाई। फीमेल की तो कोई मिस्टेक ही नहीं होती क्योंकि उसके पास तो सिंगल टाइप का गैमेट है, that is the X. Clear? अब इसमें हम गैमेट की प्रोबेबिलिटी देखते हैं क्या होता है। अगर हम देखें कि गैमेट इनका जो एफ टू जनरेशन होगा वो कैसा बनेगा, तो पुनेट स्क्वायर से हम बना लेते हैं। ये आपका मान लो क्या है, मेल है, ये आपकी फीमेल है। फीमेल एक्स एक्स हो गई, मेल एक्स वाई हो गया। एक्स एक्स इसको इससे किया, X X, X Y, X Y. तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस होते हैं whether the baby will be male और द फीमेल। क्लियर? तो इसको हम किस टाइप का डिटर्मिनेशन कहेंगे, ये male heterogamety में आता है, ठीक, एक्स वाई टाइप में, या हम इसको कह सकते हैं X X X Y type. क्यों कहते हैं male heterogamety में? क्योंकि मेल के पास दो अलग-अलग टाइप के क्रोमोसोम्स होते हैं। मेल के स्पर्म्स में टू टाइप्स के क्रोमोसोम्स होते हैं, कुछ में एक्स होगा, कुछ में वाई होगा। डिपेंड करेगा, अगर एक्स एक्स से फ्यूज होता है, ठीक है, तो बेबी गर्ल होगी। अगर वाई से फ्यूज एक्स होता है फीमेल का तो बेबी बॉय होगा। तो ये एग्जाम्पल था male heterogamety X Y type में। अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं male heterogamety में, that is a grasshopper, जो होता है एक्स ओ और एक्स एक्स टाइप क्रोमोसोम्स। पहला हमने male heterogamety में पढ़ लिया है X X X Y type, इसका एग्जाम्पल क्या है, ह्यूमन। क्लियर? ह्यूमन में जो मेल होता है वो हेटेरोगैमेटी शो करता है। दूसरा एग्जाम्पल अगर हम इसका देखें तो दूसरा एग्जाम्पल है एक्स एक्स और एक्स ओ टाइप, या इसको हम कह सकते हैं एक्स ओ टाइप। ठीक, इसका जो एग्जाम्पल है वो है ग्रास हॉपर। क्लियर? ग्रास हॉपर में जो क्रोमोसोम्स के पेयर्स होते हैं वो होते हैं आपके ट्वेल्व पेयर्स।
हम यहाँ बात करते हैं मेल की और यहाँ बात करते हैं फीमेल की। तो इन 12 पेयर्स में 11 पेयर्स तो क्या होंगे, 11 पेयर्स क्रोमोसोम्स जो होंगे वो ऑटोसोम्स होंगे, ठीक है। और जो लास्ट का वन पेयर होगा वो कैसा होगा, वो एलोसोम्स या सेक्स क्रोमोसोम्स होंगे। तो होता क्या है फीमेल में, क्योंकि एक्स एक्स टाइप का होता है और इसमें एक्स जीरो कह सकते हैं या एक्स ओ कहते हैं, जीरो है वैसे ये। इसमें क्या होता है, इनके, इनकी जो स्टडी की थी सबसे पहले इंसेक्ट में, ठीक है, insects में जो स्टडी की थी वो की थी मुर्गियों के राजा हैनकिंग ने, ठीक है। मुर्गियों का राजा नहीं था ये, सिर्फ एक ट्रिक है कि हैनकिंग साइंटिस्ट थे 1891 में। हैनकिंग ने 1891 में, मुर्गियों का राजा नहीं है, ये ट्रिक ऐसे ही दी है क्योंकि देखो मुर्गियां क्या खाती हैं, इंसेक्ट खाती हैं। तो हैनकिंग ने इसकी डिस्कवरी की थी 1891 में, किसकी, एक्स बॉडी की, ठीक है। इन्होंने एक्स क्रोमोसोम्स नाम नहीं दिया था, एक्स बॉडी कहा था। इन्होंने क्या किया, इन्होंने इंसेक्ट की स्पर्मेटोजेनेसिस की स्टडी की। क्या हुआ, फिर से देखो, इंसेक्ट की में एक्स बॉडी का जो डिस्कवरी की थी वो हैनकिंग साइंटिस्ट ने 1891 में किया था। इन्होंने क्या किया, इंसेक्ट में स्पर्मेटोजेनेसिस की स्टडी की। तो इन्होंने देखा कि जो insects के मेल में की बात कर रहे थे, मेल में कुछ में कुछ में इन्होंने क्या देखा कि कुछ जो सेक्स बॉडीज थी उनमें स्पर्म में कुछ में इस टाइप के स्ट्रक्चर पड़े थे और किसी में कुछ भी नहीं था। तो इन्होंने इसको, क्योंकि ये एक्स जैसा दिख रहा था, तो इन्होंने इसको कह दिया एक्स बॉडी। बाद में इसी एक्स बॉडी को एक्स क्रोमोसोम्स नाम दिया गया। क्लियर? तो इंसेक्ट में जो स्टडी की थी वो किसने की थी, हैनकिंग ने की थी। क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है, क्यों की थी, कब की थी, सॉरी 1891 में। At the time of study of the insect spermatogenesis, जब ये स्टडी कर रहे थे इंसेक्ट के स्पर्मेटोजेनेसिस की, तो इन्होंने देखा कि जो इंसेक्ट का मेल का स्पर्म है उनमें कुछ में एक्स टाइप की स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, जबकि कुछ में कोई भी स्ट्रक्चर नहीं दिख रहा था। तो इन्होंने इसमें जो एक्स प्रेजेंट था उसको कह दिया एक्स बॉडी, ठीक है।
तो होता क्या है, मेल में क्या होता है, कुछ में तो एक्स होता है और कुछ में कुछ भी प्रेजेंट नहीं होता। यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे तो एक्स और एक्स इनके ओवम में प्रेजेंट होगा, ठीक है। अब देखो एक चीज और समझने की बात है, अगर क्वेश्चन आता है कि ग्रास होपर के मेल में कितने क्रोमोसोम्स होते हैं तो क्या होगा, two N is equal to twenty three, ठीक। अगर यहाँ पूछे फीमेल में कितना होता है तो two N is equal to twenty four. कहने का मतलब क्या है, जो इलेवन पेयर्स हैं वो तो दोनों में इक्वल होंगे, जो कि ऑटोसोम्स हैं, मेल में भी और मेल में भी और फीमेल में भी। लेकिन जो एलोसोम्स हैं वो मेल में तो वन पेयर है, यानी कि दो हैं, लेकिन अगर हम मेल की बात करें तो केवल एक है, एक में तो कुछ है ही नहीं। इसीलिए यहाँ पे क्रोमोसोम्स मेल में क्या हो जाता है, ट्वेंटी थ्री हो जाते हैं। क्लियर। अब हम इसमें देखेंगे कि गैमीट्स की प्रोबेबिलिटी क्या होगी बनने की, ठीक है। अब हम देखेंगे गैमीट्स क्या बनेंगे, तो गैमीट्स आपके एक्स, एक में कुछ नहीं, एक में एक्स और एक्स। अगर इसकी एफ टू जनरेशन हम देखें तो क्या होगा, पुनेट स्क्वायर ड्रॉ करो, ठीक है। यहाँ पे क्या ले लो, फीमेल ले लो, यहाँ पे मेल ले लो। मेल में एक्स ओ जीरो था, फीमेल में एक्स एक्स था, X X X O X X X O. तो क्या हुआ, फिफ्टी परसेंट मेल बना और फिफ्टी परसेंट फीमेल बनने के चांसेस हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कौन हेट्रोगैमेटी शो कर रहा है, मेल शो कर रहा है, एग्जाम्पल ग्रासहोपर, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है which of the following is example of the male heterogamety, grasshopper, human, both या फिर बटरफ्लाई। तो your answer will be the both, grasshopper और ह्यूमन दोनों ही male heterogamety शो कर रहे हैं, ठीक है। अब आते हैं हम female heterogamety में, जिसमें कि फीमेल में हेट्रोगैमीट्स होते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि हमेशा मेल ही सेक्स डिटरमाइन करे, ठीक है। ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म डिपेंड करता है। जैसे हम पीकॉक की बात करें तो पीकॉक में फीमेल डिफाइन करती है कि जो उसका बेबी होगा पीहन होगा या पीकॉक होगी, ठीक है, क्लियर। तो अब हम बात करते हैं female heterogamety की। I think it is clear.
अब हम बात करते हैं female heterogamety की। क्लियर? female heterogamety में कैसा होता है? X sorry Z Z Z W type और we can say Z W type. जो यहाँ देखो वहां पे क्या था, एक्स वाई था और एक्स जीरो था, ये दोनों क्या थे, मेल था। ये ह्यूमन की बात कर रहे थे, ये इंसेक्ट की। लेकिन यहाँ पे मेल में तो सेम क्रोमोसोम्स हैं, that is a Z, लेकिन फीमेल में डिफरेंट डिफरेंट हैं, that is Z W. तो यहाँ पे जो सेक्स है बेबी का कौन डिफाइन करेगा, वो डिफाइन करेगा फीमेल। इसीलिए एग्जाम्पल है female heterogamety का। क्लियर? हम मेल कहते हैं इसको, ये हो गई फीमेल, ठीक है। मेल में जेड जेड हो गया, जेड डब्ल्यू हो गया। अगर हम इसके गैमेट्स की बात करें, ये जेड जेड, ये जेड डब्ल्यू, इसकी प्रोबेबिलिटी देखें एफ टू जनरेशन में तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या ले लो, मेल ले लो जेड जेड, यहाँ पे फीमेल ले लो Z W, Z Z Z Z, Z W, Z W. तो यहाँ पे जो डिटरमाइन कर रहा है सेक्स, वो कौन डिटरमाइन कर रहा है, फीमेल कर रही है। एग्जाम्पल किसका है ये, पीकॉक का, ठीक है, मोर मोरनी का एग्जाम्पल है। क्लियर? पीकॉक एंड पीहन दोनों कह सकते हैं, ठीक है, मोर और मोरनी का, पीहन मोरनी, ठीक। देखो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो अगर हम देखें एग्जाम्पल में बात करें तो यहाँ पे हम ह्यूमन बीइंग की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, फीमेल ज़्यादा अट्रैक्टिव होती हैं, है ना। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, जो ह्यूमन के अलावा अगर हम अदर ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो वहाँ पे दिखने में जो सुंदर ज़्यादा होते हैं वो कौन होते हैं, यहाँ पे मेल होते हैं। इसीलिए जो पीकॉक होता है वो क्या करता है, रेनी सीजन्स में अपने फेदर्स को ओपन करके डांस करता है to attract to mating with the female, ठीक है, पीहन से, मोरनी से, क्योंकि उसको क्या करना होता है, मेटिंग करना होता है, इसीलिए वो उसको अट्रैक्ट करने के लिए सुंदर सुंदर डांस दिखाता है ताकि पीहन उसकी तरफ अट्रैक्ट हो सके, ठीक। तो ये एग्जाम्पल था हमारा, किसका था, आपका female heterogamety का। एक और एग्जाम्पल है female heterogamety का, that is a Z Z Z O type.
ठीक, ये एग्जाम्पल है आपका बटरफ्लाई एंड मॉथ का। ठीक है, जितनी भी मॉथ्स होती हैं उनमें और बटरफ्लाई में इस टाइप का होता है। जेड जेड है वो आपकी क्या है, वो आपकी मेल है और जेड ओ है फीमेल है। तो यहाँ पे जो सेक्स का डिटर्मिनेशन है वो कौन कर रहा है, फीमेल कर रही है, इसलिए female heterogamety में आ गए। तो अगर पूछा जाए female heterogamety का एग्जाम्पल peacock हो गया और आपका पीहेन हो गया, ठीक है, और बटरफ्लाई और मॉथ हो गया। क्लियर है? इसमें भी सेम होता है। गैमेट्स की बात करें तो मेल में जेड जेड बनेगा, सेम बनेगा, और इसमें बनेगा जेड ओ। प्रोबेबिलिटी हमें एफ टू जनरेशन में सेम मिलेगी। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे भी ये just opposite to the grasshopper है। ग्रास हॉपर में आपने देखा था, क्या देखा था कि मेल के साथ नाइंसाफी हुई थी, उसके अंदर एक क्रोमोसोम्स किसी किसी में एब्सेंट था। लेकिन बटरफ्लाई में क्या है, फीमेल के साथ नाइंसाफी हुई है, इसके कुछ ओवम सेल में जेड क्रोमोसोम्स है, कुछ में कुछ भी प्रेजेंट नहीं है। ठीक है, तो ये इसका अपोजिट एग्जाम्पल है किसका, ग्रास हॉपर का। क्लियर? एक और आता है Haplodiploidy. ठीक है, ये इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है। Haplodiploidy कौन शो करता है, जिसमें मेल और फीमेल क्या होते हैं, किसी में एन होता है, किसी में टू एन होता है। ठीक है, एग्जाम्पल Haplodiploidy का कौन है, हनी बी। उसको देखते हैं हम Haplodiploidy क्या होता है। अब आते हैं हम Haplodiploidy में। इसका एग्जाम्पल कौन है, हनी बी। ठीक, हनी बी में हमें पता है कितनी होती हैं हनी बीज, थ्री होती हैं, क्वीन, ड्रोन और वर्कर्स। ठीक है, इनमें से जो क्वीन होती है वो टू एन होती है, ड्रोन एन होता है, और वर्कर्स क्या होते हैं, ये भी टू एन होती हैं। ठीक, और फीमेल कौन होंगी, फीमेल आपकी क्वीन और वर्कर्स होती हैं, ड्रोन आपका मेल होता है। ठीक, और क्या होता है, क्वीन क्या होती हैं, ये फर्टाइल होती हैं, ये भी फर्टाइल होते हैं, लेकिन जो वर्कर्स होती हैं वो स्टेराइल होती हैं। अब इसकी कहानी सुनना कि कैसे क्वीन बनता है, कैसे ड्रोन बनता है और कैसे वर्कर्स बनते हैं। क्लियर? क्वीन में, ठीक है, क्वीन की बात करते हैं तो क्वीन में क्रोमोसोम्स कितने होते हैं, थर्टी टू क्रोमोसोम्स।
क्लियर? हमें पता है क्वीन में क्या होगा, मियोसिस होगी तो हमें गैमेट्स मिलेंगे, ठीक है। क्वीन में क्या होता है, मियोसिस होती है इनके सेल्स में, तो हमें क्या मिलता है, मियोसिस से ही हमें गैमेट सेल्स मिलते हैं, तो एन मिलेगा, ठीक है। ये कैसे सेल है, गैमेट्स हैं, उनमें कितना होगा, 16 क्रोमोसोम्स। मियोसिस में क्या होता है, इसको हम रिडक्शनल डिवीजन कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे टू एन क्रोमोसोम्स था और गैमीट में जाते जाते एन क्रोमोसोम्स हो जाता है, ठीक है। बनते यहाँ पे चार हैं। अब देखो ड्रोन के साथ कितनी नाइंसाफी है, इसके पास 16 क्रोमोसोम्स टोटल हैं और इसके पास 32 क्रोमोसोम्स थे। इसने तो मियोसिस करके एन बना लिया, गैमीट बना लिए 16 क्रोमोसोम्स के, ठीक। लेकिन अगर थिंक अबाउट ड्रोन अगर मियोसिस करेगा तो उसके एन गैमीट्स में कितने क्रोमोसोम्स बचेंगे, 8। फिर फर्टिलाइजेशन होना पॉसिबल ही नहीं है, है ना। तो क्या होता है ड्रोन के केसेस में, ये माइटोसिस ही करता है और एन बना लेता है गैमीट में, ठीक, एन गैमीट बना लेता है, यानी कि 16 का 16 क्रोमोसोम ही गैमीट्स या इसके स्पर्म्स में होता है, ठीक है। यहाँ पे ओवम में 16 क्रोमोसोम्स थे, ठीक, यहाँ पे क्या हुआ, एन बन गया, इन्होंने माइटोसिस की, यहाँ पे मियोसिस हुआ। ये एक्सेप्शन, एक एक्सेप्शन है ड्रोन का, जो कि मियोसिस ना करके माइटोसिस से गैमीट्स बनाते हैं। क्लियर? अब हम बात करते हैं कि क्वीन और ड्रोन की बात कर लेते हैं पहले। तो होता क्या है, क्वीन पूरे जो बीज होती हैं उनमें से केवल एक ही क्वीन, क्वीन होती है, ठीक है। वो डिसाइडेड होती है, सभी जो फीमेल्स होती हैं उनको क्या होता है, क्वींस जो होती है, एक जो होता है उसको रॉयल जेली खिलाया जाता है और उसको क्वीन में डेवलप कर दिया जाता है, ठीक। फिर ये क्वीन क्या करती है, करती क्या है, ये एंटी क्वीन, अ, सब्सटेंसेस और वर्कर्स के ऊपर स्प्रे कर देती है, ठीक है, ताकि जो और वर्कर्स हैं वो क्वीन में डेवलप ना हो पाए, ठीक है। इसीलिए जब तक एक सिंगल क्वीन रहती है, जब तक ये नहीं मर जाती तब तक कोई एक क्वीन और नहीं बन सकता। और रिप्रोडक्शन केवल यही क्वीन कर सकती है, वर्कर्स फीमेल जो है वो रिप्रोडक्शन में इनका कोई रोल नहीं है। इनका काम क्या होता है, डिवीजन ऑफ लेबर, सारा काम इन्हीं का होता है, ठीक है। कहाँ बीहाइव बनना है, कहाँ से इनको भोजन लाना है, ठीक है।
क्वीन की देखभाल करना सारा वर्कर्स का काम होता है। तो होता क्या है, यहाँ पे क्वीन आगे आगे जाती है, ठीक है, मान लो ये क्वीन है, ये आगे आगे जाती है और उसके पीछे कई ड्रोन आने लगते हैं, ठीक। जो ड्रोन सबसे पहले आ जाता है वो क्वीन की बॉडी पे क्या करता है, अपने स्पर्म इंजेक्ट करके चला जाता है, ठीक है। और इसके अंदर ऑलरेडी ओवम सेल थी, ठीक है। होता क्या है, फिर इनमें फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक। नंबर ऑफ ओवम्स और नंबर ऑफ स्पर्म्स होते हैं, ठीक। फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या बना, जाइगोट बना, ठीक, यानी कि टू एन बना, क्लियर। और ये सब क्या बनते हैं, जो फर्टिलाइजेशन से बनते हैं वो क्या बनेंगी, वो बनेंगी सारी वर्कर्स, ठीक। यानी कि सारी क्या हो रही हैं, फीमेल हो गई यहाँ पे, फर्टिलाइज्ड एग से जो बनेंगी, ठीक। यानी कि जो एग इनके ड्रोन के स्पर्म से फर्टिलाइज्ड हो जाएगा वो क्वीन बना लेंगी, ठीक है। अब बात आती है कि ड्रोन कहाँ से आया। अगर सारे जो आपके टू एन हैं, फर्टिलाइज्ड एग जो हैं, अगर वो फीमेल वर्कर्स बनाएंगी तो व्हाट अबाउट द ड्रोन. होता क्या है, देखो इतनी कहानी समझ में आ गई होगी। होता क्या है, देखो मैंने कहा था नंबर ऑफ ओवम्स प्रेजेंट होते हैं और नंबर ऑफ स्पर्म्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक। मान लो होता क्या है, ड्रोन जो होते हैं, ठीक, ड्रोन जिस ड्रोन ने फर्टिलाइज्ड कर लिया यानी कि अपने स्पर्म्स को इजेक्ट कर लिया क्वीन, क्वीन के अंदर, तो उसके बाद क्या होता है, ड्रोन की डेथ हो जाती है, क्योंकि वर्कर्स कहती हैं तुम्हारा काम खत्म, अब तुमको बीहाइव में नहीं आने दिया जाएगा। तो क्योंकि उन्हें कुछ करना ही नहीं आता है, ड्रोन का काम सिर्फ रिप्रोडक्शन करना होता है, ठीक, तो ये भूख के कारण मर जाते हैं, यानी कि आफ्टर रिप्रोडक्शन हम कह सकते हैं ड्रोन्स डाई हो जाते हैं। तो होता क्या है, बाय चांस मान लो कि कोई ड्रोन बचा ही नहीं, ठीक है, कोई ड्रोन बचा ही नहीं, तो ये क्वीन क्या करती है, जो उसके अंदर एग्स पड़े होते हैं, अनफर्टिलाइज जो पड़े हैं, कौन से अनफर्टिलाइज्ड एग जो होते हैं वो डेवलप हो जाते हैं ड्रोन में, इसीलिए ये एन होते हैं। और जब कोई भी ऑर्गेनिजम्स, कोई भी इंडिविजुअल डेवलप होता है फ्रॉम अनफर्टिलाइज्ड एग से, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, parthenogenesis.
Parthenogenesis, clear. तो जो ड्रोन होता है वो parthenogenesis से बनता है, प्रोड्यूस होता है, ठीक। किससे बनता है? अनफर्टिलाइज्ड एग से ड्रोन बनता है। क्लियर। वर्कर्स की कहानी क्या थी? ये फीमेल थी लेकिन स्टेराइल थी। क्या होता है जब ओल्ड क्वीन, अ, मर जाती है तो क्या होता है, उनमें से किसी एक वर्कर्स को रॉयल जेली खिलाया जाता है, वो फर्टिलाइल हो जाती हैं और फिर उनके अंदर, अ, एबिलिटी होती है कि वो एंटी क्वीन सब्सटेंस बनाएँ और अदर वर्कर्स के ऊपर स्प्रे करें। तो सारे क्या हो जाते हैं, स्टेराइल हो जाते हैं और एक क्वीन रहती है, वही दोबारा साइकिल चलती रहती है। क्लियर है? ये थी हनी बी की कहानी। parthenogenesis के टाइप्स भी देख लो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे जो parthenogenesis से कौन डेवलप हो रहा है, मेल हो रहा है, तो इसको कहते हैं हम Arrhenotoky, ठीक है। ऐसे parthenogenesis को हम कहते हैं Arrhenotoky, ठीक है। <clears throat> पहले parthenogenesis क्या होता है? Parthenogenesis individual produce by unfertilised egg, ठीक है। अब देखो, अगर ये अनफर्टिलाइज्ड एग, ठीक, मेल में डेवलप हो रहा है तो इसको हम कहते हैं Arrhenotoky. क्लियर। अगर ये फीमेल में डेवलप हो रहा है तो इसको कहते हैं हम thelytoky. अगर ये किसी में भी डेवलप हो जाए, मेल एंड फीमेल में किसी में भी डेवलप हो जाए, ठीक है, तो उसको कहते हैं हम ड्यूटेरोटोकी, ठीक है। अगर ये मेल और फीमेल किसी में भी डेवलप हो जाए तो उसको हम कहेंगे ड्यूटेरोटोकी। तो parthenogenesis थ्री टाइप्स के होते हैं। Arrhenotoky अगर अनफर्टिलाइज्ड एग मेल में डेवलप हो रहा है, अगर अनफर्टिलाइज्ड एग फीमेल में डेवलप हो गया तो इसको हम कहेंगे thelytoky, अगर मेल और फीमेल में हो गया तो ड्यूटेरोटोकी, ठीक है। जैसे हमने एग्जाम्पल इसका क्या देखा, इसका एग्जाम्पल देखा हनी बी। हनी बी में भी क्या, ड्रोन है ना, मेल। तो इसकी एग्जाम्पल क्या है, देखो ड्रोन, अ, जो स्पर्म, अ, इंजेक्ट करने के बाद वर्कर्स इनको बीहाइव में नहीं आने देती। तो क्या कहती हैं जो वर्कर्स होती, अरे अरे रुक जाओ वहीं पे। तो अरे अरे मतलब Arrhenotoky, ड्रोन के लिए वर्ड हो रहा है, ठीक है। thelytoky मतलब फीमेल क्या करती हैं, थैला उठाती हैं, सब्जी लेने चली जाती हैं। तो इसका एग्जाम्पल जो है, इसका एग्जाम्पल है एफिड्स, सैलामेंडर में भी यही केस होता है, ठीक। मेल और फीमेल में अगर डेवलप होती हो तो वो बहुत रेयर केसेस होता है। हनी में भी ऐसा होता है कि कभी-कभी जब इंडिविजुअल सारे फिनिश हो जाते हैं तो वन परसेंट चांस होता है कि जो अनफर्टिलाइज्ड एग से क्वीन बन जाए, ठीक है, बहुत रेयर केसेस में होता है। तो जनरली हम देखते हैं कि Arrhenotoky, thelytoky ही पाया जाता है, ये रेयर केसेस में हमें देखने को मिलता है। क्लियर? I hope so आज का टॉपिक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। क-, देखो, जो सेक्स डिटरमिन, डिटर्मिनेशन होता है यानी कि सेक्स क्रोमोसोम्स होता है, वो केवल आपका इंडिविजुअल ही नहीं बताता कि बेबी बॉय होगा या गर्ल होगा, मेल होगा या फीमेल होगा। ये जो होते हैं कुछ डिजीज़ भी कॉज करते हैं। एक्स क्रोमोसोम्स या वाई लिंक्ड क्रोमोसोम्स पे जो डिजीज़ होती हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे कि सेक्स लिंक्ड क्रोमोसोम से जो डिजीज़ होती हैं वो कैसे होती हैं और कौन-कौन सी होती हैं, ठीक है। कौन सी प्रोजेनी पे वो डिजीज़ कैरी होता है, आगे को जाएगा और कौन उसी को वहीं हिंडर कर देगा या किस क्रोमोसोम्स में वो शो नहीं करेगा, ठीक है। इसके बारे में हम कल स्टडी करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And don't forget to press the bell icon.